इस चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो पाने के लिए बेल आइकन भी दबाएं। जिक्र करने लगे हैं। आईए इस आध्यात्मिक गुफा की और उससे जोड़ी तमाम खास बातों की चर्चा करते हैं। इस गुफा का इतिहास बहुत जादा पुराना नहीं है। केरारनाथ धाम विकास की जिम्मेदारी समालने के बाद पियम मोदी नहीं इस गुफा को बनाने के निर्देश जारी किये थे। और इसका निर्मार इसी अप्रेल में ही हुआ है। इसका नाम है रुद्र गुफा। गुफा का निर्मार पिछले साल ही किया गया था। ये गुफा 12,250 फीट की उचाई पर बनाई गई है जिसका इस्तेमाल शद्धालू विधिवत रूप से कर सकते हैं। पियम मोदी ने जिस गुफा में साधना की। ये कोई प्राकृतिक गुफा नहीं थी बलकि भूमिगत और मानव निर्मित गुफा थी। ये गुफा गणवाल मंदल विकास निगम के टूरिस्म डिपार्टमेंट की प्रापर्टी है। अगर आप भी चाहें तो तीन हजार रुपए दे कर इस गुफा में एंट्री ले सकते हैं। ये किराया गुफा में तीन दिन रहने के लिए मानने है। यानि गुफा में रहने का एक दिन का बिजली और टेलेफोन जैसी आधुनिक सुविधाओं से लैस है। आप फोन के जरीए किसी भी तरह की सहायता ले सकते हैं। इस गुफा में बैट कर आप खाना, नाश्ता, चाय, डिनर भी बड़ी आसानी से ओर्डर कर सकते हैं। गुफा में ठंड को देखते हुए बिज इस निगम यानी GMBN की साइट पर जाकर गुफा में रहने का अपने लिए भी बंदोबस कर सकते हैं। इस चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो पाने के लिए बेल आइकन भी दबाएं।